हाय गुड मॉर्निंग सत श्री अकाल, आदाब, नमस्कार, वणक्कम एंड जय हिंद, राम राम भाइयों, कैसे हो दोस्तों? फिर दोबारा से आज टॉपिक लेकर आया हूँ मेडिकल करप्शन से रिलेटेड और आपको पता होना चाहिए इन सब बातों का, क्योंकि आपकी मेहनत की कमाई होती है और ज़िंदगी भी चली जाती है इस मेडिकल करप्शन के चक्कर में। आज जो टॉपिक है, पहला चैरिटेबल dispensary से जुड़ा हुआ एक करप्शन, दूसरा एक डॉक्टर साहब हैं जो सो कॉल्ड कार्डियोलॉजिस्ट हैं, आज उनको एक वार्निंग देने के लिए आया हूं। हमने आरटीआई फाइल करी थी और उसमें हमें कुछ ऐसी बातें और पता चली हैं कि वो मैं किसी भी समय उजागर कर सकता हूं अगर वो अपने कामों से बाज ना आए तो। और तीसरा क्या है, इतनी जल्दी बता दूं, बने रहिए मेरे साथ। अभी आया और अभी बैंड बजाने के लिए बस चलते हैं साथ साथ। तो दोस्तों, ये मेडिकल करप्शन से रिलेटेड जो आज टॉपिक है, इसको आगे बढ़ाने से पहले पहले आपको बता दूं कि हमारा मेडिकल क्रांति मंच नाम का एक व्हाट्सएप ग्रुप है और जो लोग सीरियसली इन्वॉल्व होना चाहें इस काम में, सिर्फ वीडियो फॉरवर्ड करके अपना एक अ, ये बता देना कि हम आपके साथ हैं, उससे कोई ज़्यादा फ़ायदा नहीं होता। ज़्यादातर व्हाट्सएप ग्रुप में मेंबर इस तरह के जुड़ते हैं जो सिर्फ वीडियो फॉरवर्ड करना आता है और कुछ नहीं। और करप्शन, मेडिकल करप्शन का मतलब है allopathic corruption, Ayurvedic corruption, naturopathic corruption, हर तरह का करप्शन। तो सिर्फ ये मत सोच के आए कि सिर्फ एलोपैथी में ही करप्शन होता है, ठीक है। तो मेडिकल क्रांति मंच से अगर आपको जुड़ना है, जहाँ पे हम आवाज़ उठाते हैं और बताते हैं, आगाह करते हैं कि ये देखिए इस तरह से ये सब हो रहा है इस दुनिया में। आगे चल के इस को हम रजिस्टर कराएंगे, ऑफलाइन भी आएंगे, मीटिंग भी होंगी, लेकिन पहले कुछ मिनिमम क्राइटेरिया पहले वो पूरा हो जाए। अ, मेरे नंबर व्हाट्सअप पे nine eight one zero four one six seven six two पे जो मैं नंबर यहाँ पे दे रहा हूँ, उस पे व्हाट्सअप पे मैसेज करें कि आप उस ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं और अपने बारे में भी बताएं कि आप करते क्या हैं, तभी हम आपको जोड़ पाएंगे। नंबर एक। चलिए अब आते हैं काम की बात पे। अ, मुद्दा चैरिटेबल dispensary से रिलेटेड करप्शन का है, लेकिन उससे पहले मैं एक वार्निंग दे दूं उन कार्डियोलॉजिस्ट को जिनको मैंने एक्सपोज किया था। ये बताया था कि कैसे ये सो कॉल्ड कार्डियोलॉजिस्ट बन गए हैं और इनके 130 से ज़्यादा कार्डियक सेंटर हैं पूरे हिंदुस्तान में। और मैंने एक उनकी डिग्री भी दिखाई थी कि ये देखिए डिग्री, जो अपने आप को कार्डियोलॉजिस्ट बोलते थे, अब वो कार्डियक एक्सपर्ट लिखते हैं। अब वो वैसे उ- उनके कुछ वीडियोस ऐसे थे, हालांकि मैं शायद ना भी बोलता उनके खिलाफ, लेकिन कुछ काम उनके ऐसे थे जो मुझे समझ में आए कि ये बहुत गलत कर रहे हैं। और कुछ चीज़ें ऐसी थी जो जो वीडियो के द्वारा लोगों को भ्रमित कर रहे थे और तो मुझे गुस्सा आया, तो मैंने सोचा कि चलिए आज इनका भी कच्चा चिट्ठा खोल देते हैं। तो मैंने एक आरटीआई और फाइल करी थी ये पता करने के लिए, क्योंकि ये अपनी वेबसाइट में बताते हैं जी मैं एम्स में रहा हूँ। एम्स में आप कहाँ रहे, क्या किया, ये भी तो पता होना चाहिए। क्या कार्डियोलॉजी डिपार्टमेंट में थे?
तो वो भी हमें पता चल गया है, वो हम तब बताएंगे सही समय आने पे कि आखिर ये एम्स में करते क्या थे। सुनेंगे तो आपके भी कान खुल जाएंगे, लेकिन अब शायद इन्होंने अपने आप को डाइटिशियन बताना शुरू कर दिया है। अब ये उस तरह के अगर वीडियो बनाएंगे लोगों को भ्रमित करने वाले, तो फिर मुझे कच्चा चिट्ठा खोलना पड़ेगा, अंजाम चाहे कुछ भी हो, लोगों को बताना मेरा फ़र्ज़ है। तीसरी बात पे आते हैं अब चैरिटेबल डिस्पेंसरी के बारे में, ठीक है। जगह जगह आप देखते होंगे चैरिटेबल डिस्पेंसरियां बनी हुई हैं, मंदिर में, गुरुद्वारों में, है ना। चर्च में मुझे कम नज़र आई हैं, गुरुद्वारे और मंदिरों में सबसे ज़्यादा है। हालांकि करप्शन तो हर जगह पे है, जो इनके ट्रस्टी होते हैं उनके आपस के कितने झगड़े होते हैं और वहाँ पे क्या क्या करप्शन होता है वो आप सोच भी नहीं सकते। <laughs> मैंने एक बार एक, मैं ये तो नहीं बताऊंगा वो गुरुद्वारा था मंदिर था, एक बार हमने वहाँ सोचा कि हम अपनी ब्लड कलेक्शन सेंटर खोलते हैं चैरिटेबल रेट पे, और तो हमसे भी रिश्वत मांगी गई। बताओ, तो रिश्वत मांगना, चलो ये तो एक अलग करप्शन हो गया, लेकिन चैरिटेबल डिस्पेंसरियाँ जो खुली होती हैं वहाँ पे जो डॉक्टर्स काम कर रहे होते हैं, मैं ज़्यादातर चैरिटेबल डिस्पेंसरी की बात कर रहा हूँ, मैं सबकी बात नहीं कर रहा हूँ, है ना। ज़्यादातर डिस्पेंसरी में कौन से डॉक्टर वहाँ पे जाते हैं, नंबर एक, उनका इंटरेस्ट क्या होता है वहाँ जाने का, नंबर दो, और आखिर उनकी इनकम कहाँ से होती है, नंबर तीन। सिर्फ चैरिटेबल डिस्पेंसरी मेडिकल लाइन में ही सब ये सब क्यों चल रहा है, बाकी जगह क्यों नहीं चैरिटी चैरिटी होती, ये भी एक सवाल है, है ना। भाई इतने छोले भटूरे की दुकानें खुल रही हैं, तुम भी चैरिटेबल खोल दो छोले भटूरे की दुकान, मरना तो खा के है ही है, तो थोड़ा सस्ता खा के मर जाएगा। <laughs> चलिए मजाक नहीं करूँगा। चैरिटेबल डिस्पेंसरी देखो, जब डॉक्टर नए नए आते हैं पास होके, तो उन कई लोगों के पास कोई वो नहीं होता, क्या बोलते हैं, उनको पास जगह नहीं होती प्रैक्टिस करने के लिए, क्योंकि माँ बाप ने डॉक्टर बना दिया, इतना पैसा लगा दिया, अब उनके पास कुछ नहीं होता। उनको बताया जाता है जाइए नौकरी करें, वो नौकरी करते हैं, कई बार नौकरी करने के बाद फिर उनके पास जगह नहीं होती, कुछ पैसे अगर होते भी हैं तो वो घर खरीदना है या अपनी क्लिनिक की जगह खरीदनी है, है ना। तो चैरिटेबल डिस्पेंसरियाँ उनके लिए ज़्यादा एक आकर्षक चीज़ होती हैं, क्योंकि चैरिटेबल डिस्पेंसरी में हालांकि फ़ीस तो बहुत कम होती है, इन लोगों को पैसे तो बहुत कम मिलते हैं डॉक्टर्स को। कहीं जगह बीस रुपए की पर्ची कटती है चैरिटेबल डिस्पेंसरी में, पेशेंट से लिए जाते हैं, कई जगह पचास रुपये लिए जाते हैं, कई जगह थोड़े ज़्यादा भी हो सकते हैं। लेकिन जहां आजकल डॉक्टर्स की फ़ीस पाँच सौ रुपये से लेकर हज़ार रुपये के बीच में है ज़्यादातर जगह पे एक स्पेशलिस्ट की, वहाँ इनके यहाँ तीस चालीस पचास रुपये में पेशेंट दिखा के चला जाता है और बड़ा खुश हो जाता है। लेकिन ऐसा नहीं है। आप एक बात सोचो, इन डॉक्टर्स को वहाँ पे आके क्या फ़ायदा, वो क्यों तीस चालीस रुपये में काम पेशेंट देखते हैं? ठीक है, कुछ लोग उसमें सैलरी पे होते होंगे, कुछ लोगों को इंसेंटिव मिलते होंगे, कुछ लोगों को सिर्फ पर पेशेंट के हिसाब से पैसा मिलता होगा, लेकिन फिर भी आजकल की महंगाई के ज़माने में वो इतने कम पैसों में पेशेंट कैसे देखते हैं? पहले सांप को उतार दूं।
तो कैसे देखते हैं बताइए। देखो, एक तो ये होता है कि जी वहाँ से कुछ पेशेंट वो अपने बना लेते हैं, अपनी क्लाइंटेज बना लेते हैं, फिर बगल में ही अपना क्लिनिक खोल लेते हैं, फिर वो क्लाइंटेज को वहाँ से वहाँ शिफ्ट करना शुरू कर देते हैं कि भाई शाम को वहाँ मिलूँगा, वहाँ के दिखा दो, शाम को वहाँ मिलूँगा, वहाँ के दिखा दो। वहाँ अगर फीस पचास रुपये तो वहाँ पे वो कम ही रखते हैं, ज़्यादा नहीं रखते, दो तीन सौ रुपये रख देते हैं। जब उनकी प्रैक्टिस चल निकलती है, धीरे धीरे फीस वो बढ़ा के वो भी वहीं पहुँच जाते हैं उस भवसागर में जहाँ पे सब हैं, जहाँ पे मैं भी हूँ। ठीक है, तो एक तो ये कारण होता है अपनी क्लाइंटेज बनाने के लिए चैरिटेबल डिस्पेंसरी को ज्वाइन किया जाता है, क्योंकि वहाँ से एक आपको है ना, अब आप हॉस्पिटल ज्वाइन करते हैं तो वहाँ पे भी यही होता है कि वहाँ पे अपनी एक क्लाइंटेज बन जाती है। तो जिन लोगों को हॉस्पिटल नहीं मिलते उनको चैरिटेबल डिस्पेंसरियाँ मिल जाती हैं। मैंने भी करा चैरिटेबल डिस्पेंसरी में काम कुछ दिन तक, हालांकि ज़्यादा दिन कर नहीं पाया। लेकिन मेन मकसद और क्या होता है पैसा कमाने का, और कहाँ से पैसा आता है इन डॉक्टर्स के पास, और वो आता है दवाइयों से। मरीज कभी ये नहीं सोचता कि आपने पचास रुपये की पर्ची तो कटवा ली, लेकिन जो आपको दवाइयाँ दी गई, जहाँ तीन दवाइयाँ दी जानी थी वहाँ पे छः दवाइयाँ दी जा रही हैं, और उन छः दवाइयों की कीमत इतनी ज़्यादा है जो मिलेंगी भी वहीं आसपास ही, और उनकी एमआरपी इतनी हाई होती है कि जो पेशेंट सौ, जो दवा दो सौ रुपये का पत्ता होना चाहिए वो छः सौ रुपये का होता है। तो कुल मिला के वो दवाइयों से कमा लेते हैं। तो मतलब पेशेंट ने तो देखो आपको पैसे तो दे के जाने पड़ेंगे, और पहली चीज़ क्वालिटी, सबसे बड़ी चीज़ और क्वालिटी की भी आती है, क्योंकि यहाँ पे दो तरह के लोग इन चैरिटेबल डिस्पेंसरी को ज्वाइन करते हैं, या तो नए नए लोग जिनको कहीं काम नहीं मिल रहा है, चलिए कोई बात नहीं, ये भी उनको भी तो काम करना ही है ना कहीं ना कहीं, या फिर रिटायर्ड लोग जिनके पास कोई काम नहीं है। ज़्यादातर ये त-, इस तरह के लोग होते हैं। कुछ वहाँ पे टिके रह जाते हैं, कुछ वहाँ पे छोड़ के चले जाते हैं बाद में जब उनकी अपनी प्रैक्टिस शुरू हो जाती है। लेकिन दवाइयों के थ्रू बहुत बड़ा एक धंधा है चैरिटेबल डिस्पेंसरियों में सबसे ज़्यादा। और यही मैं अब बोलूँगा कि पंजाब में मैंने पता किया कि वहाँ पे कंसल्टेशन फ़ीस कम है, लेकिन वहाँ पे सब ने अपने कुछ केमिस्टों ने डि-, अपनी, अ, पॉलीक्लिनिक खोले हुए हैं, वहीं पे ही डॉक्टर बैठे हुए हैं, वहीं पे उन्हीं की दवाइयाँ लिखो। फीस अगर तीन सौ रुपये फ़ीस ले ली तो दवाई पंद्रह सौ रुपये की होती है, दो हज़ार रुपये की होती है। तो कुल मिला के आपको पैसे तो देने पड़ेंगे, चाहे ऐसे दे या वैसे दे, समझे। तो एक तो हो गया दवाइयों के थ्रू पैसा, और ये, अ, आपकी हेल्थ है और आपको ये बात समझनी चाहिए कि मेरी, मुझे इन दवाइयों की ज़रूरत भी है या नहीं है, और मैं जो पैसा बचाने के चक्कर में यहाँ आया हूँ, नए नए लौंडों को दिखा रहा हूँ, कहीं ऐसा तो नहीं मेरी और ऐसी तैसी हो जाए। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि नए लड़कों को, जो नए डॉक्टर्स हैं उनको प्रैक्टिस करने का अधिकार नहीं है, भाई एक्सपीरियंस तो उनको भी गेन करना है ना कहीं ना कहीं से, ऐसा थोड़ी है। तो हम भी तो कभी नए ही थे, ऐसा तो नहीं है कि हम भी पुराने हुए। तो ठीक है, ये तो एक डॉक्टर्स का, जब वो पढ़ के निकलता है ना तो डॉक्टर को लगता है कि बस मेरा काम हो गया, मैं तो डॉक्टर बन गया। लेकिन असली आटे दाल का भाव उसको पता चलता है जब वो मा-, मार्केट में आता है, तब समझ में आता है भाई इतना आसान नहीं है प्रैक्टिस करना। तो ये रूट है चैरिटेबल डिस्पेंसरी। अब आते हैं बात टेस्टों की। फालतू के टेस्ट भी लिखे जाते हैं, फालतू के टेस्ट कराए भी जाते हैं क्योंकि वहाँ पे कमीशन का खेल है। लेकिन मैं एक वीडियो देख रहा था जहाँ पे एक कोई पंजाब के एक बहुत अपने आप को ज्ञानी साहब जो कुछ चैरिटी करते हैं, वो कह रहे थे जी देखो ये बाहर सिटी स्कैन इतने का होता है, मैं सिर्फ पंद्रह सौ रुपये में आपको करा दूंगा पूरे पेट का सिटी स्कैन। और भाई तू करा तो देगा, उसकी क्वालिटी के बारे में भी बताओ। लोग इन चक्करों में फंस तो जाते हैं कि यहाँ पे पंद्रह सौ रुपये में सिटी स्कैन हो रहा है, बाहर छः हज़ार का हो रहा है, वो फंस तो जाते हैं वहाँ पे, लेकिन क्वालिटी, उसकी रिपोर्टिंग कौन डॉक्टर करेगा? कभी आपने सोचा? एक सिटी स्कैन की इतनी गलत रिपोर्टें आती हैं, इतनी गलत रिपोर्टें आती हैं कि आपको दोबारा टेस्ट कराने पड़ते हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि सारी प्राइवेट लैब भी अच्छी हैं, प्राइवेट लैब में भी बहुत गोरख धंधे हैं, वहाँ पे भी जो नए नए डॉक्टर या इस तरह के डॉक्टर हैं जिनको कुछ नहीं आता है, रेडियोलॉजिस्ट की डिग्री मिल गई और बैठे हुए हैं, इतनी गलत रिपोर्ट आती हैं। अल्ट्रासाउंड की मैंने पहले ही बताया फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा रिपोर्ट गलत होती हैं, सब स्टैंडर्ड रिपोर्ट्स होती हैं, कहीं दिखा देंगे गैस है, कहीं ये है, कहीं वो है, फलाना है, कोई कहेगा स्टोन है, दूसरे से कराओ स्टोन गायब हो जाएगा, तीसरा कहेगा यूरिटर में स्टोन है, चौथा कहेगा दोनों किडनी में स्टोन है, पांचवा कहेगा निकल गया। तो क्वालिटी तो बहुत हैम्पर होती है। आप खुद सोचिए कि पंद्रह सौ रुपये में सीटी स्कैन हो रहा है और whole body whole abdomen CT scan, पूरे पेट का सीटी स्कैन, रंगीन सीटी स्कैन सात आठ नौ हज़ार रुपये का होता है प्राइवेट में, और वही पंद्रह सौ में करके दे रहा है। अगर तो पंद्रह सौ की तो उसमें डाई डलती है, कहाँ से हो जाएगा? इंजेक्ट जो उसमें पीन जो दवा दी जाती है उसका भी पैसा लगता है, है ना। तो लेकिन चलो वो तो पेशेंट अपना ले आएगा, लेकिन जो रिपोर्टिंग करने वाला डॉक्टर है, रेडियोलॉजिस्ट, अगर अच्छा रेडियोलॉजिस्ट होगा तो पंद्रह सौ रुपये तो वो खाली रिपोर्टिंग के ले लेगा और आप उसको करा के दे रहे हो। तो मतलब ये है कि आप कहाँ से रिपोर्टिंग कराओगे, ये भी तो बात है। तो आप ऐसी जगह से रिपोर्टिंग कराओगे जहाँ पे क्वालिटी सफ़र करेगी करेगी, लेकिन पेशेंट को लगता है कि बहुत सस्ता मुझे तो हो गया, मेरा तो काम अच्छा हो गया। ये नहीं पता उसको कि तेरी तो भाई पूरी बीमारी बदल जाएगी, तेरा इलाज भी बदल जाएगा। वो बात अलग है कि अगर कोई पढ़ा लिखा डॉक्टर होगा वो तो उस रिपोर्ट को फेंक देगा कोने में, कहेगा भाई जा अच्छी जगह से करा के आ। मेरे पास भी आते हैं ऐसे पेशेंट करा के, फिर मुझे क्या होता है कि मैं सोचता हूँ कि यार दोबारा क्या कराऊँ इनको, फिर मैं उनकी फिल्म को एक अच्छे रेडियोलॉजिस्ट हैं यहाँ हमारे वेस्ट दिल्ली में, उनके पास भेजता हूँ, सर इसकी फिल्म देख लो कुछ है या नहीं है। आप यकीन मानेंगे फिफ्टी परसेंट डायग्नोसिस गलत होती है, फिफ्टी परसेंट। कोई टीबी बता देगा तो पता चला कुछ है ही नहीं। बहुत बार ऐसा होता है जब ट्यूबरक्लोसिस बता दिया जाता है पेशेंट को कि सीटी चेस्ट में ट्यूबरक्लोसिस है और वहाँ पे कुछ भी नहीं होता। देखो आपने डिसाइड करना है आपको क्या चाहिए। मैं आपको एक बात बताऊं, आपको एक मैं तरीका बताता हूं, मैं पहले भी बता चुका हूं, हर प्राइवेट लैब कोई डिस्काउंट देती है, ठीक है, हर प्राइवेट लैब कुछ ना कुछ डिस्काउंट देती है, मार्जिन बहुत होते हैं। तो अगर आपका डॉक्टर, आप अपने डॉक्टर से ये रिक्वेस्ट करें कि वो आपको डिस्काउंट दिलवा दे, मैं यकीन मानिए बीस से पच्चीस परसेंट डिस्काउंट तो हर टेस्ट पे मिलता है, ऑलमोस्ट हर टेस्ट पे।
इतना तो हर टेस्ट पे मिलता है, ठीक है। कुछ स्पेशल टेस्ट होते हैं जहाँ पे उनको भी हर लैब टेस्ट नहीं करते, उनको आगे भेजना होता है, उनमें मार्जिन नहीं होते, मैं मानता हूँ। जो स्पेशल टेस्ट होते हैं, इम्यून डिसऑर्डर के कुछ टेस्ट हैं और या स्पेशल टेस्ट हैं, वहाँ पे मार्जिन कम होते हैं। लेकिन ज़्यादातर टेस्टों में 25% मार्जिन तो आपको डिस्काउंट डॉक्टर आपका दिलवा ही सकता है। आप रिक्वेस्ट तो करें अपने डॉक्टर से कि सर हमें इसमें कोई डिस्काउंट लिख दो, बहुत महंगा टेस्ट है। सीटी स्कैन में उतना डिस्काउंट नहीं होता जितना एमआरआई में होता है, ये भी मैं बता दूं। एमआरआई में मार्जिन ज़्यादा होते हैं, सीटी स्कैन में कम होते हैं, ठीक है। तो सीटी स्कैन में भी लेकिन 20-25% डिस्काउंट तो सीटी स्कैन में भी मिल जाता है। एमआरआई में आपको 40-50% तक डिस्काउंट मिल सकता है। और मैं CT coronary angiography 40 to 50% discount पे यहाँ पे करा के देता हूँ, ऑलमोस्ट साढ़े सात आठ हज़ार रुपये के आसपास में वेस्ट दिल्ली में, जो कि मार्केट रेट पंद्रह हज़ार से कम का नहीं है। तो ऐसा नहीं है कि अगर आपको अच्छी, मैं, मेरा कहने का मतलब है कि अगर आपको अच्छी जगह से डिस्काउंट रेट पे टेस्ट मिल रहा है तो बेटर है वहाँ से कराएं, बजाय उसके कि वो चैरिटेबल डायग्नोस्टिक सेंटर जो खुला हुआ है वहाँ से कराने के। मैं मानता हूँ आपको हज़ार दो हज़ार रुपये का फ़र्क पड़ेगा, लेकिन अगर एक अच्छी जगह से आपको डिस्काउंट रेट में, मान लो एक टेस्ट है पाँच हज़ार का, अच्छी जगह से आपको वो डिस्काउंट के बाद तीन हज़ार का पड़ रहा है, ठीक है, लेकिन एक सस्ती जगह है जहाँ आपको कहता है जी हम पंद्रह सौ में दो हज़ार में कर देंगे, तो मैं बोलूँगा कि आप अच्छी जगह से, रेप्यूटेड जगह से डिस्काउंट रेट पे करा लें, किसी, आ, किसी से लिखवा के, डॉक्टर से या किसी संस्था से, कहीं गुरुद्वारे मंदिर भी लिख के दे देते हैं चैरिटेबल कि भाई डिस्काउंट कर दो, उन्होंने आपस में टाई अप किया हुआ, अच्छी बात है, है ना। तो ऐसे वेस्ट दिल्ली में हमारे यहाँ है कि अगर कुछ गुरुद्वारे वगैरह ने ऐसा टाई अप किया हुआ है कि अगर उनसे लिखवा लोगे या किसी धार्मिक संस्था से तो आपको डिस्काउंट मिल जाएगा, तो मेरे से लिखवा लो तो मैं भी कर देता हूँ। मैं तो हर पेशेंट को बिना पूछे करके देता हूँ, सच बता रहा हूँ, क्योंकि इतना मार्जिन होता है। तो आपको मैंने बता दिया ये सब चैरिटेबल चैरिटी का धंधा, आप क्वालिटी को भी देखें, सिर्फ आपकी हेल्थ है, सिर्फ चंद रुपए बचाने के लिए अपनी हेल्थ को देखो, कमाना हर एक ने है। आपको क्या लगता है आज एक भी मजदूर दिहाड़ी पे काम करता नहीं है, वो कहता है ठेके पे करूंगा। पेंट करने वाला दिहाड़ी पे काम नहीं करता, ठेके पे करूंगा। आज मैं आपको बताता हूँ मुझे कितना गुस्सा चढ़ा हुआ था। ये पीछे मैंने एक बोर्ड लगवाया था, मेरे ही कारपेंटर ने मुझे दो हज़ार रुपये का चूना लगाया। दिल तो दुखा, जिसको मैं इतने अच्छे ढंग से ट्रीट करता था, कम फीस में देखता था, उसी ने मुझे मार्केट रेट से दो हज़ार रुपये फालतू लिए, क्योंकि मैंने पहली बार उससे काम कराया था। उसने माफ़ी भी मांगी मेरे से कि हाँ सर मैंने आपको चूना लगाया। तो आपको क्या लगता है भाई, चूना हर कोई लगा रहा है एक दूसरे को। अब आपको बचना है कैसे है ये आप जानिए। सस्ते के चक्कर में मारे जाओगे किसी दिन, ये बात कंफर्म है। शरीर है भाई, बॉडी है, तो अपने डॉक्टर को बोलो डिस्काउंट करा के दे, लिखवा लिखवा लो, वो करा के देगा। कोई भी लैब मना नहीं करती है अगर वो लैब के एक जेन्युइन रेट हैं, है ना, हाई हाईली इन्फ्लेटेड रेट नहीं है। तो आप जाइए, पता करें आपके इलाके में बेस्ट लैब कौन सी है, वहीं से टेस्ट कराएं जहाँ की रेपुटेशन अच्छी हो, और अपने डॉक्टर को बोलें भाई मुझे लिख के दो, मुझे डिस्काउंट चाहिए, ख़त्म। Thank you very much. और मेरे पास जब आएंगे तो मैं तो आपको डिस्काउंट कहीं से भी करा के दे सकता हूँ दिल्ली में, आप मुझे बोलें, मैं ऑनलाइन भी आपको डिस्काउंट करा के दूंगा, ये मेरा वादा है। Thank you, शुक्रिया। बाकी शहरों का मुझे पता नहीं है ना, तो इसीलिए मैं दिल्ली की तो गारंटी दे सकता हूँ, बाकी का मुझे नहीं पता। बाय।